नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है सभी सर्विंग में रिटायर फौजी भाइयों के एकमात्र भरोसेमंद YouTube channel government employees welfare की नई और फ्रेश वीडियो में। वन रैंक वन पेंशन पर आ गई ताज़ा अपडेट 6 अगस्त 2019 की। जी हाँ दोस्तों, 6 अगस्त 2019 को जो सुप्रीम कोर्ट में वन रैंक वन पेंशन की हियरिंग होने वाली थी, उसी को लेकर ताज़ा अपडेट आई है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि क्या बड़ी अपडेट आई है सुप्रीम कोर्ट की ओर से। तो पूरी और सही जानकारी के लिए वीडियो को ज़रूर पूरा देखें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी दबा दें ताकि आने वाले हर वीडियो की अपडेट आपको हमेशा मिलती रहेगी। दोस्तों, आपको बता दें कि 6 मई 2019 को जो पहले सुनवाई हुई थी उसमें सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा था कि पूर्व सैन्य कर्मियों की ओर से वन रैंक वन पेंशन यानी OROP योजना को लेकर उठाई गई खामियों को दूर करने के लिए वे गंभीरतापूर्वक विचार करें। जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और हेमंत गुप्ता की खंडपीठ ने सरकार से कहा था कि यदि सरकार पूर्व सैनिकों की समस्याओं पर गंभीरता से विचार नहीं करती है तो ये अन्यायपूर्ण होगा, यानी कि न्याय के हित में नहीं होगा। और तब सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को आदेश दिए थे कि तीन महीने के अंदर ये OROP का जो भी केस है उसको सॉल्व आउट करें, लेकिन सरकार की तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं किया गया। सिर्फ सीजीडीए के उठाए गए सवालों के ऊपर सरकार ने एक कमेटी का गठन किया जिनको अपनी रिपोर्ट एक महीने के अंदर सौंपनी थी, लेकिन उस कमेटी ने अभी तक अपनी रिपोर्ट नहीं सौंपी है वन रैंक वन पेंशन revision के मामले में। और दोस्तों, वन रैंक वन पेंशन मामले में यानी असली OROP के मामले में सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होने वाली थी। तो दोस्तों, इसमें एक नया मोड़ आ गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडियन ex servicemen movement की तरफ से ये लेटेस्ट पोस्ट डाला गया है। तो दोस्तों, इस पोस्ट के माध्यम से इन्होंने बताया कि हम सभी 6 अगस्त 2019 का इंतजार कर रहे थे क्योंकि वन रैंक वन पेंशन की सुनवाई 6 अगस्त 2019 को होनी थी और वन रैंक वन पेंशन के परिणाम का इंतजार भी हम कर रहे थे। लेकिन दोस्तों, हम थोड़ा सा निराश हैं क्योंकि वन रैंक वन पेंशन मामले में 6 अगस्त 2019 की सुनवाई के लिए सूचीबद्ध नहीं है, यानी लिस्टेड नहीं है। हमें बताया गया है कि यह कंप्यूटर जनरेट प्रक्रिया है और OROP मामला जल्दी सुनवाई के लिए लिस्टेड किया जाएगा। यानी कि दोस्तों, OROP केस में जो अगली सुनवाई है उसकी तारीख जल्दी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दी जाएगी। और आगे इन्होंने बताया कि आगे की जांच में हमें पता चला है कि सभी केसों को रीएलोकेटेड किया जाएगा, यानी कि फिर से आवंटित किया जाएगा और सभी बेचों को रीएडजस्ट किया जा रहा है। और दोस्तों, यहाँ पे आपको बता दें कि संभवतः यह पांच न्यायाधीशों की पीठ के गठन और अयोध्या मंदिर के मामले में दैनिक सुनवाई के मद्देनज़र अपने वन रैंक वन पेंशन की सुनवाई की डेट में थोड़ा उलटफेर हो गया है और सुप्रीम कोर्ट की अगली तारीख जल्द ही इसके बारे में दी जाएगी। तो दोस्तों, जैसे ही कोई वन रैंक वन पेंशन के मामले में कोई बड़ी अपडेट आती है तो हम आपको इस चैनल के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।